omshanti. पंद्रह नवंबर के ईश्वर वरदान में आप सबका स्वागत है। मैंपन एक ऐसी बीमारी है जिस कारण से हम संतुष्ट नहीं रह पाते हैं और आज परमपिता परमात्मा इस मैंपन को लेकर ही हमें समझाते हैं कि कैसे हम हर कार्य को सेवा समझ करके कार्य करें और मैंपन ना लाएं तो हम संतुष्ट हो सकते हैं और हमें बहुत सारे दुखों से हमें छुटकारा मिल सकता है। तो परमात्मा कहते हैं आज के वरदान में, मेरे पन को छोड़ ट्रस्टी बन सेवा करने वाले सदा संतुष्ट आत्मा भवा। लौकिक परिवार में रहते, हम दुनियावी परिवार में रहते, घर गृहस्थी में रहते, सेवा करते सदा याद रहे कि मैं ट्रस्टी हूँ, सेवाधारी हूँ। ट्रस्टी का कुछ अपना नहीं होता है, ना चीज़ें अपनी होती हैं, ना रिश्ते अपने होते हैं, ना संबंध अपने होते हैं। सेवा करते जरा भी मेरापन ना हो तब संतुष्ट रहेंगे। मेरापन अगर आया तो ऑटोमेटिकली जो चीज़ मेरी है उसमें कुछ अगर खामी दिखेगी या वो चीज़ बिगड़ेगी तो दुख होना शुरू हो जाएगा। तो इसलिए मैंपन मेरापन हटाने के लिए ट्रस्टी समझ करके हर कार्य करना है। जब मेरापन आता है तब तंग होते हैं, क्यों, क्या, कैसे, कब, कहाँ, ये सब कुछ शुरू हो जाता है। सोचते हो मेरा बच्चा ऐसे करता है, कोई भी संबंध हो, कोई भी रिलेशन हो, सिर्फ बच्चे की बात नहीं है, लेकिन परमात्मा एक उदाहरण दे रहे हैं। मेरा बच्चा ऐसा करता है, ऐसा क्यों करता है, ऐसे नहीं करना चाहिए, मेरी औलाद है, मेरा बच्चा है, या मेरा पति है, मेरी पत्नी है, या मेरे रिश्तेदार हैं, मेरे साथ ऐसे क्यों करते हैं। तो जहाँ मेरापन है वहाँ तंग होते, और जहाँ तेरा तेरा आया वहाँ तैरने लगेंगे। ये मेरा नहीं है, मेरे नहीं है, मैं ट्रस्टी होकर के इनकी सेवा के लिए निमित्त हूँ आत्मा। ये हो गया डिटैचमेंट, जिससे कि हम मुक्ति की तरफ बढ़ते हैं आगे, क्योंकि ये ज्ञान जो brahmakumaris इसका है वो मुक्ति का ही ज्ञान है। तो मुक्त होकर के सेवा करना, ताकि अंतिम समय में, जैसे कहा जाता है गुरु ग्रंथ साहब में कहा गया है कि अंतकाल जो स्त्री सिमरे, अंतकाल जो बच्चे सिमरे, अंतकाल जो पति सिमरे, अंतकाल जो आप जानते ही हैं धन दौलत सिमरे, तो वो चीज़ें ना हो, उसकी प्रैक्टिस हम अभी से ही करें कि मेरा कोई नहीं है, मैं आत्मा अभी जो कर्म कर रही हूँ वो अपनी चीज़ों का नहीं, परमात्मा की दी हुई चीज़ें, परमात्मा के दिए हुए बच्चे, संबंधी, साथी उन्होंने जो दिए हैं उनका केयर कर रही हूँ, मैं आत्मा या कर रहा हूँ। तो वो मेरे नहीं हैं, वो चीज़ें मेरी नहीं हैं, वो सब कुछ मेरा नहीं है। हाँ, भल उसके ऊपर नाम अपना लिखा हो, लेकिन वो एक ट्रस्टी का नाम लिखा हुआ है, वो मेरा खुद का नाम नहीं है। तो जब हम ऐसे होते हैं, ये सोच समझ करके अगर हम आगे बढ़ते हैं, तो आगे जब अड़चने आती हैं तो उसमें हम घबराते नहीं हैं। लेकिन अगर हम ये सोचते हैं कि ये मेरा है, ये मेरी है, या ये मेरे हैं संबंधों में, या चीज़ें मेरी हैं या व्यक्ति मेरे हैं, तो फिर वहाँ पर हम तंग होने शुरू हो जाते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि आप वहाँ पे तैर नहीं पाते हो, आप वहाँ पे अटक जाते हो। तो जहाँ मेरापन है वहाँ तंग होते, और जहाँ तेरा तेरा, सब कुछ तेरा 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 आया, वहाँ तैरने लगेंगे। तेरा तेरा कहना माना स्वमान में रहना। तेरा तेरा कहना माना स्वमान। सबसे पहला स्वमान हमारा है क्या, जो हम brahmakumaris में सीखते हैं, सबसे पहला स्वमान है कि मैं एक आत्मा हूँ, अविनाशी शक्ति हूँ। तो जब हम तेरा तेरा कहते हैं तो उस समय हमें आत्मा याद आती है कि मैं एक आत्मा हूँ। जब मेरा मेरा कहते हैं तो ये याद आता है कि मैं बेटा हूँ या बहन हूँ या माँ हूँ या बेटी हूँ, तो रोल याद आता है। और हम सारे के सारे रोल में फंसी हुई आत्माएं हैं। आप खुद सोचिए, जब हम परम धाम में थे ऊपर, तो हमें कोई रोल नहीं मिला था। हम शरीर के बिना थे, ना माँ का, ना भाई का, ना बहन का, ना पति का, ना पत्नी का रोल था। हम मुक्ति में थे। परमात्मा उसी स्थिति में हमें वापस ले जाने के लिए ये ज्ञान दे रहे हैं कि अपने आप को आत्मा समझो, उस स्वमान में रहो और सब कुछ तेरा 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 कर दो, डिटैच हो जाओ उन चीज़ों से, एक्सपेक्टेशंस को बिल्कुल ज़ीरो कर दो। तो मेरा मेरा कहना माना अभिमान में आना, है ना। मेरा कहा तो अभिमान, अभिमान मतलब मुझे अभी अभी मान चाहिए, मेरी जो बात है उसको मानना अभी के अभी है, ये एक अभिमान है। और जहाँ अभिमान होता है वहाँ पे क्रोध आता है, और जहाँ क्रोध होता है वहाँ पर ऑटोमेटिकली हमें घृणा, नफरत आती ही आती है। तो इन सारी चीज़ों से मुक्त होने के लिए तेरा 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 मेरा कुछ ना लगे, तो ये चीज़ को हमें घोटना है, क्योंकि यही चीज़ हमें हेल्प करेगी मुक्ति की तरफ जाने के लिए। नहीं तो शरीर छोड़ने का कोई तिथि तारीख लेके तो हम आए नहीं हैं। हर सेकंड या हर घड़ी अंतिम घड़ी समझ करके चलें तो हम चिंताओं से मुक्त रहें और अपना जीवन हम व्यतीत कर पाएंगे खुशियों से। ये सब कुछ सिखाया जाता है brahmakumaris इसमें, आप भी आकर के सीख सकते हैं इसको। omshanti.